बाई सेल सिगनल सोफ्ट्वेर में आप सबी का फिसे स्वागत करते हैं आज हम एनालिसिस करेगा कॉमोडिटी एन एक्विटी मार्केट का आज तारीख है सो बिस डिसेमबर दोजार उगनीस और आज आपके समने बताएगे आज का पॉफरमस क्या दिया है हमारे सोफ्ट्व सही है और कौन सा गलत है तो SBI के अंदर हम आपको दिखाते हैं आज उसने सेल सिगनल दिया था ये सेल सिगनल हमारा परफेक्ट ट्रेड था कमफोर्म ट्रेड था वो कैसे पता लगेगा कि ये परफेक्ट ट्रेड है तो उसका रिजन यह है कि सेल के पहले उसने एक डाउन color की line है उनको cross करके नीचे आ गया है तो मतलब की double verify trade हो जाता है तो एस sale signal है वो double verify trade है अब buy signal की बात करते है तो buy signal केसा confirmation होता है वो हम देखते हैं ये green color का arrow है वो buy signal है ये buy भी perfect trade है confirm trade है केसे क्योंकि buy के पहले एक upper side blue arrow दिया है इसलिए यह buy perfect है अब buy देने के बाद software का काम खतम नहीं होता है buy के आगे यहां आपको बोला कि software में hold रखिये और उपर जाएगा यहां फिर से आपको बोला hold रखिये और उपर जाएगा जैसे downside arrow आए आपका position exit वेसी तरह मैं आपको कोई script और दिखाता हूँ जैसे की jing तो jing के अंदर हमारा sales signal बना हुआ है यह मैंने परसो भी live किया तब हम जब हम free में live करते हैं तब आपको free में signal मिल जाता है इसलिए हमारी channel को like कर दीजे subscribe कर दीजे हमने परसो live करके बताया था कि sales signal आ रहा है confirm है उसका reason यह था कि यहां उसने confirmation error दिया था बाद में आपको बोला और नीचे जाएगा hold करिए और नीचे जाएगा hold करिए जैसे जैसे नीचे जा रहा है वेसे वेसे आपको continue रखवाएगा software आज भी अभी भी live market में गिर गया देखिए आपके live में और परसो हमने live किया था वो भी वीडियो चेक करके देख लिजिए यह हमारा जिंक का continue sell में चल रहा है बहुत नीचे गिर गया करीब हम 4 रुपीस 4 रुपीस बहुत होता है जिंक के अंदर only 3 डे के अंदर तो software continue आपको support बोलता रहता है कि और नीचे जाएगा hold करिये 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 देखिए आज market open हुआ फिर से आपको बोला hold रगिये यह seat number 2 से भी हम चेक करते है तो white color की line है तदा तर उपर चल रही है मतलब कि confirm trade है double seat से verify trade था तो ऐसी तरह आप सभी के अंदर काम कर सकते है कोई दूसरा चेक करते है तो अभी sale signal आया है nickel के अंदर जो की unconfirm trade है उसका reason यह है कि downside confirmation नहीं मिला तो हम इसको ignore कर देगे दूसरा कोई script चेक करते है तो bank nifty के अंदर हमारा buy signal हमारा जो live था सेशन था तब मैंने बोला था confirm है और यह जो sale है वो गला थे तो इसमें हम trade नहीं करते SDFC के अंदर देखते है तो buy signal मिला था आज का trade है confirm था वर उपर गया बचाज auto के अंदर देखते है तो buy signal है confirm है क्योंकि buy के पहले एक उपर की side blue arrow दिगाए था यहां आपको بولा और उपड़ जाएगा hold करें और और उपड़ जाएगा hold करें काफी लंबा उपर गिया our groważin photoc a अंदर आपको बोला था confirm है और यहां से आपको exit करवा है फिर से re-enter करवा है फिर से exit करवा है फिर से री एंटर कर वाया, और काफी लंबा उपर गया, मारेकों के अंदर अभी buy signal आया है, अज market trending के टाइप पर आपको trade नहीं करना है, क्योंकि confirmation नहीं था, उसके फहले का sale था, confirm था, क्योंकि hold कर ये, hold कर ये, hold करके नीचे आया, और buy signal था, वो भी confirm था, यहां आपको बो की मुताबिज हम आपको बताएगी कौन से स्टोक के अंदर क्या करना चाहिए और कौन से स्टोक के अंदर बाई या सेल आ रहा है वो सब कुछ इंफोर्मेशन आपको देगे ट्रेड करना ना करना आप पर डिपेंड रहेगा क्योंकि इन्वेस्टमेंट आप कराएगा थेंक यू पर वाचिंग दोस्तो जाए हिन